BCAAs are actually useful or not? It's the real fact behind the BCAAs. जब BCAAs market में इंट्रोड्यूस हुए थे तो एक क्लेम के साथ इंट्रोड्यूस हुए थे कि जो BCAAs है वो क्या करते हैं, वो रिकवरी को, मसल रिकवरी को फास्ट करते हैं। एंड जो BCAAs है मेजर अमीनो एसिड है वो कौन सा है, ल्यूसाइन। तो जो ल्यूसाइन है वो बेसिकली मसल प्रोटीन सिंथेसिस को ट्रिगर करता है, जिसके जो मसल रिकवरी, मसल ग्रोथ है वो फास्ट हो जाती है। लेकिन जब रिसर्चेस को देखा गया तो 3 से 4 ग्राम जो ल्यूसाइन है वो मोर देन सफिशिएंट है टू ट्रिगर दी MPS। ऐसा नहीं है कि अगर आप 30 ग्राम अगर ल्यूसाइन लोगे तो आपका मसल मास ज़्यादा स्पीड से बनेगा। मीन्स अगर आप होल कंप्लीट फूड ले रहे हो या फिर मान के चलो अगर आपके फूड में या फिर अगर आपके प्रोटीन चॉइस में कंप्लीट अमीनो एसिड प्रोफाइल है, all the amino acids are present there, तो आपको डेफिनेटली ल्यूसाइन आपको अपने आप वहां पे 2 से 3 ग्राम मिल जाता है, ठीक है, जिसकी वजह से आपको BCAAs के ऊपर एडिशनली इन्वेस्ट करने की जरूरत नहीं है। BCAAs एक टाइम पर जो इंट्रोड्यूस हुए थे, एक ट्रेंड चला था, और आज भी, आज तो बेसिकली कह सकते हो कि पूरा एम ही या पूरा कंसेप्ट ही चेंज हो गया है। BCAAs को एनर्जी ड्रिंक बता दिया गया है, ना ही वो एनर्जी ड्रिंक है और ना ही उनका कोई बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है in the muscle recovery. So despite of BCAAs आप अपनी डाइट के ऊपर फोकस कीजिए, कंप्लीट प्रोटीन लीजिए, इनकम्प्लीट नहीं, ठीक है। एंड कोशिश कीजिए या तो आप डेयरी प्रोडक्ट्स को अपनी डाइट में ऐड करें या फिर एनिमल फूड्स को आप अपनी डाइट में ऐड करें, वहां से ज़्यादा अच्छे से आप अपने MPS को ट्रिगर कर पाओगे।